Hello friends, welcome back to this YouTube channel जिसका नाम है SILENT CIVIL और मेरा नाम है विकास। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे DFCCIL की तरफ से बहुत सारा वैकेंसी निकल के आया था, जिसके लिए ऑल ओवर इंडिया से हर कोई अप्लाई कर सकता है। अगर आपके पास बी, बीटेक, डिप्लोमा या फिर आईटीआई है, देन आप ये सब पोस्ट के लिए अप्लाई कर पा रहे थे। तो यहाँ पे अभी भी उसका अप्लाई लिंक खुला हुआ है, ट्वेंटी थर्ड मई तक इसका अप्लाई लिंक खुला रहेगा। अगर आप अभी तक अप्लाई नहीं किए हो, जाकर अभी से अप्लाई कर लीजिए। ओके, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे कोरोना की वजह से कोई भी वैकेंसी अभी निकल के नहीं आ रहा है गवर्नमेंट की तरफ से, और अगर DFCCIL की तरफ से कुछ वैकेंसी निकल के आया है तो इसका मतलब क्लियर है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपटीशन होने वाला है। और आपके कंपटीशन को थोड़ा सा हल्का करने के लिए यहाँ पे मैं इसका प्रीवियस ईयर पेपर से, यानी कि मेरे पास अभी प्रीवियस ईयर एक आंसर की, मेरा एक फ्रेंड का आंसर की मेरे पास है, और उसी आंसर की से मैं आज रीजनिंग पार्ट को सॉल्व करने वाला हूं और आगे मैं टेक्निकल पार्ट को भी सॉल्व कर दूंगा। ओके, यहाँ पे मैं इसका सिलेबस के बारे में बताना चाहूंगा। इसका सिलेबस में टोटल 120 क्वेश्चन देखने को मिलता है और 120 क्वेश्चन में आपको जो 24 क्वेश्चन हमारा नॉन टेक्निकल पार्ट का होगा और जो 96 क्वेश्चन हमारा टेक्निकल पार्ट का होगा। और यहाँ पे मैं इंजीनियरिंग वालों के लिए ये जो सिलेबस मैं इंजीनियरिंग वालों के लिए बता रहा हूँ। और यहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव CiViL का पोस्ट है जिसके लिए डिप्लोमा मांगा गया है, उसी का आंसर की अभी मेरे पास है और उसी का आंसर की से मैं आज रीजनिंग पार्ट को सॉल्व करूंगा। ओके, जो नॉन टेक्निकल में 24 क्वेश्चन आता है उसमें से 12 क्वेश्चन आपका जनरल नॉलेज के लिए पूछा जाता है और 12 क्वेश्चन आपका जो रीजनिंग और थोड़ा सा एप्टीट्यूड वाला क्वेश्चन देखने को मिलता है। और जो 96 क्वेश्चन है वो हमारा आपका डिसिप्लिन के हिसाब से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ओके, तो यहाँ पे जो CiViL ब्रांच है तो यहाँ पे 96 क्वेश्चन आपको CiViL ब्रांच से देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे मैं सिर्फ आपको अभी रीजनिंग पार्ट को, मतलब रीजनिंग पार्ट का जो 12 क्वेश्चन है उसको सॉल्व करके दिखाऊंगा और ने-, नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें मैं आपको जो एग्जीक्यूटिव CiViL में, मतलब हमारा जो टेक्निकल पेपर में जितना सारा जो 96 क्वेश्चन आया है उसके ऊपर मैं वीडियो बना के सॉल्व करके आपको दिखाऊंगा। ओके, तो चलिए अभी वीडियो को शुरू करते हैं और रीजनिंग पार्ट को सॉल्व करते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए 10/11/2018 यानी कि 10 नवंबर 2018 में मेरा फ्रेंड इस एग्जाम को देने के लिए गया था और यहाँ पे 12:30 बजे से 2:30 बजे के अंदर इसका एग्जाम कंडक्ट किया गया था। और ये जो सब्जेक्ट यहाँ पे एग्जीक्यूटिव CiViL, तो मेरा फ्रेंड एग्जीक्यूटिव CiViL के लिए यहाँ पे अप्लाई किया था और एग्जाम दिया था। तो चलिए इसका जो रीजनिंग पार्ट को हम अभी सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हमारा जनरल नॉलेज वाला पार्ट, फर्स्ट पार्ट में हमें जनरल नॉलेज पार्ट देखने को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे जनरल नॉलेज में तो कुछ बोलने को नहीं है। लेकिन इसके लिए मैं आपको एक बुक प्रेफर करना चाहूंगा जो कि लूसेंट का जनरल नॉलेज बुक। अगर आप उस बुक को प्रेफर करेंगे तो वहां पे आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी या फिर साइंस सब क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। तो उस बुक को आप इसका जनरल नॉलेज के लिए प्रेफर कर सकते हो। तो यहाँ पे चलिए हम अभी इसका रीजनिंग पार्ट को सॉल्व करते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हमारा जनरल एप्टीट्यूड रीजनिंग पार्ट शुरू हो रहा है। ओके, तो यहाँ से हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ से हम अभी 12 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दिया गया है, Hrithik starts walking towards east. After walking 50 meter he turns left and walks straight for 15 meter. At this point he again turns left and walks straight for 30 meter and once again turns left and walks a distance of 15 meter. How far is he from the starting point? Okay, तो यहाँ पे हमें फर्स्ट क्वेश्चन में हमें एक डिस्टेंस एंड डायरेक्शन वाला क्वेश्चन मिला है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। मुझे पता है आप लोगों को क्वेश्चन पढ़ने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था, इसी वजह से मैं उस फाइल को अभी पीडीएफ फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दिया हूँ, क्योंकि वो एचटीएमएल फॉर्मेट में था और एचटीएमएल फॉर्मेट में ज़्यादा जूम नहीं हो पा रहा था। ओके, तो यहाँ पे मैं उसको पीडीएफ फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दिया हूँ, तो यहाँ पे आप क्लियरली उस क्वेश्चन को पढ़ सकते हो। ओके, तो चलिए इस क्वेश्चन को हम अभी सॉल्व करते हैं। हाँ फ्रेंड्स, अभी जो मैं आंसर की, ये जो आंसर की अभी सॉल्व कर रहा हूँ ना, अगर आप इसका फुल्ली पेपर देखना चाहते हो, मतलब ये जो आंसर की अभी मैं जनरल एप्टीट्यूड रीजनिंग पार्ट को सॉल्व कर रहा हूँ, अगर आप इसका जनरल नॉलेज में क्या क्वेश्चन पूछा गया है या फिर टेक्निकल में क्या क्वेश्चन पूछा गया है, ये सब क्वेश्चन अगर आप देखना चाहते हो इस पेपर का, तो इसके लिए मैं क्या किया हूँ, हम मेरा जो ऑफिशियल वेबसाइट है SILENT CIVIL डॉट कॉम, उसमें मैं इसका जो फुल्ली पेपर है वहाँ पे अवेलेबल किया हूँ, उस वेबसाइट में अवेलेबल किया हूँ, जाकर एक बार जरूर देख लेना। ओके, SILENT CIVIL डॉट कॉम, या फिर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, मैं मतलब मेरा ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, जाकर एक बार जरूर देख लेना। ओके, तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो ये हमारा डिस्टेंस और डायरेक्शन वाला एक क्वेश्चन है, तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, जो भी रफ शीट आपको मिला होगा आपके एग्जाम सेंटर में, ओके, आपको क्या करना है, उसका एक कॉर्नर में ऐसे जो डिस्टेंस एंड डायरेक्शन वाला जो डायग्राम होता है उसको ड्रॉ कर लेना है। ओके, ये हो गया हमारा क्या ईस्ट, ये हो गया हमारा वेस्ट, और ऊपर हो गया क्या, ये हो गया हमारा नॉर्थ, और ये हो गया हमारा नीचे साउथ। ओके, तो इसे आपको east west north south draw कर लेना है ताकि आपको थोड़ा सा आसानी हो इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। ओके, तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे क्या दिया गया है, Hrithik starts walking towards east. Okay, तो सपोज मैं यहाँ पे एक पॉइंट ड्रॉ कर रहा हूँ। ओके, तो सपोज यहाँ से ऋतिक उसका जर्नी स्टार्ट कर रहा है, उसको वो यहाँ से वॉकिंग कर रहा है टुवर्ड्स ईस्ट। ओके, तो ईस्ट के डायरेक्शन में, मतलब यहाँ से इस तरफ, ये इस तरफ ईस्ट है। ओके, तो इस तरफ ये चल रहा है, कितने किलोमीटर कितना मीटर चल रहा है, आफ्टर वॉकिंग 50 मीटर। ओके, तो यहाँ पे ऋतिक उसका स्टार्टिंग पॉइंट से ईस्ट के ओर 50 मीटर गया है। ओके, तो यहाँ पे ऋतिक उसके स्टार्टिंग पॉइंट से 50 मीटर टुवर्ड्स ईस्ट चला है। ओके, उसके बाद क्या हुआ है, he turns left and walks straight for 15 metre. Okay, तो यहाँ पे अभी ऋतिक है। ओके, तो यहाँ से वो क्या कर रहा है, फिर से लेफ्ट टर्न कर रहा है। ओके, तो यहाँ पे इसका लेफ्ट टर्न कहाँ पे होगा, यहाँ पे देखिए ये अभी इसका फेस ईस्ट के ओर है। ओके, तो ईस्ट के ओर इसका फेस है, तो इसका लेफ्ट ओर कौन सा ओर होगा, यहाँ पे नॉर्थ डायरेक्शन में होगा। ओके, तो यहाँ से ये 15 मीटर चला है नॉर्थ डायरेक्शन में। ओके, तो यहाँ पे ये हो गया 15 मीटर नॉर्थ डायरेक्शन में। ओके, यहाँ पे ये मतलब metre. Okay, at this point he again turns left and walks straight for 30 metre. Okay, तो यहाँ से ये फिर से उसका लेफ्ट ले रहा है, मतलब यहाँ पे अभी ऋतिक है तो यहाँ पे इस तरफ उसका फेस है, तो इसका लेफ्ट तरफ कौन, कौन सा होगा, वेस्ट तरफ। ओके, तो वेस्ट के ओर ये अभी 30 मीटर फिर से चल रहा है। ओके, तो यहाँ से ये फिर से 30 मीटर चल रहा है वेस्ट की तरफ। ओके, तो यहाँ पे अभी ऋतिक अभी यहाँ पे है। ओके, तो यहाँ पे फिर से क्या हो रहा है, and once again turns left and walks a distance of 15 metre. Okay, तो यहाँ पे फिर से ऋतिक लेफ्ट टर्न लिया और यहाँ से 15 मीटर चला है। तो यहाँ पे उसका फेस किस तरफ है, इस तरफ है, मतलब वेस्ट के तरफ है, और वेस्ट का लेफ्ट तरफ मतलब यहाँ पे ये साउथ के ओर गया है, कितना मीटर, 15 मीटर। ओके, तो यहाँ से ये 15 मीटर साउथ के ओर गया है। ओके, तो जैसे कि यहाँ से वो ऊपर 15 मीटर उठा था, अभी यहाँ से नीचे वो 15 मीटर आ रहा है, मतलब वही सेम जो ज, जिस जगह से वो जा रहा था उसी जगह पे वो आ गया, उसी जगह के जो लाइन में वो हॉरिजॉन्टल लाइन में वो आ गया। ओके, तो अभी हमें क्वेश्चन क्या पूछा गया है, how far is he from the starting point. Okay, तो वो अभी उसका स्टार्टिंग पॉइंट से कितना दूरी में है वो हमें फाइंड करना है। ओके, तो ये तो बहुत आसान है। देखिए यहाँ से यहाँ यहाँ तक, मतलब ये जो ये, ये जो डिस्टेंस है वो कितना है हमें फाइंड करना है। ओके, तो कैसे करेंगे, देखिए ये टोटल डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक कितना था, 50 मीटर था। अभी ये 30 मीटर यहाँ से ऐसे चला है तो 50 से माइनस थर्टी कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 20, जो जो कि ये जो डायरेक्शन ये जो डिस्टेंस है वो हमारा 20 मीटर हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन फोर हमारा आंसर हो गया। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू पर हमें क्या दिया गया है, if the positions of the first and the sixth digits of the number three four one two eight five seven six nine are interchanged and similarly the second and the seventh digits are interchanged, which of the following will be third to the left of the seventh digit from the left end. Okay, तो यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन को थोड़ा सा अच्छे से समझिए। देखिए यहाँ पे थ्री फोर ये जो नंबर हमें दिया गया है, ओके, इस नंबर को अभी मैं यहाँ पे नीचे लिख देता हूँ। ओके, थ्री, उसके बाद क्या है फोर, उसके बाद वन, उसके बाद टू, उसके बाद एट, फाइव, नेक्स्ट क्या है सेवन, सिक्स और लास्ट में क्या है नाइन। ओके, ये हमारा ये जो नंबर है, ओके, इस नंबर पे क्या हुआ है यहाँ पे देखिए, if the position of the first and sixth digit of the number, okay, तो यहाँ पे जो फर्स्ट डिजिट और सिक्स्थ डिजिट मतलब यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब ये जो पाँच और तीन को अभी इंटरचेंज्ड किया जा रहा है, मतलब यहाँ पे अभी फाइव ही इस तरफ आ जाएगा। ओके, और ये जो थ्री है वो हमारा फाइव के नीचे यहाँ पे यहाँ आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे इसके बाद फिर से हमें क्या बोला गया है, the second and the seventh digits are interchanged. Okay, हमें फिर से बोला गया है कि जो सेकंड नंबर पर जो चीज है, मतलब सेकंड नंबर हमारा क्या है फोर, और सेवेंथ नंबर मतलब यहाँ पे जो सेवन है उसको फिर से उसका जो प्लेस है उसको इंटरचेंज किया जा रहा है। ओके, तो देखिए हमारा क्या आ रहा है, यहाँ पे सेवन आ जाएगा और यहाँ पे हमारा फोर आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, which of the following will be third to the left of the seventh digit from the left end. Okay, तो यहाँ पे ये जो एंड है ये हमारा लेफ्ट एंड है और ये हमारा राइट एंड है। ओके, तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, which of the following will be third to the left of the seventh digit from the left end. Okay, तो यहाँ पे देखिए इसका लेफ्ट एंड मतलब यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात। ओके, तो यहाँ पे ये जो एक है ये हमारा सेवेंथ डिजिट पर है। ओके, और इसका आ, तीन स्टेप लेफ्ट है, लेफ्ट की ओर तीन स्टेप। ओके, तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन, तो यहाँ पे हमारा जो नौ है ओके ये हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या है, यहाँ पे ऑप्शन फोर नौ। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री पर क्या दिया गया है, select the response that is different from the other three responses. Okay, तो यहाँ पे ये हमें चार ऑप्शन दिए गए। ओके, इन चार ऑप्शन में आ, किसी एक ऑप्शन का आ, ऐसा रिलेशनशिप है उसके बीच में जो कि बाकी तीनों से अलग है। ओके, और वो कौन सा ऑप्शन है वो हमें फाइंड करना है। ओके, तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट हमारा क्या है, C F B G. Okay, तो सी एफ उसके बाद क्या है बी, उसके बाद जी। ओके, तो देखिए फ्रेंड्स इस टाइप का जो अल्फाबेटिकल सीरीज है, ओके, इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, ए से लेकर यहाँ पे ए से लेकर पूरा जेड तक ऐसे कैसे लिखना है, ए से लेकर यहाँ पे एम तक ऊपर रो में लिखना है। ओके, और नीचे के रो में यहाँ पे एन से लेकर जेड तक ऐसे लिखना है। ओके, मतलब उल्टा करके लिखना है। ओके, और उसके साथ उसका नंबरिंग कर लेना है, वन से लेकर ट्वेंटी सिक्स तक उसको नंबरिंग दे देना है। ओके, और उसके बाद आप इस टाइप के क्वेश्चन को बहुत आसानी से इजीली सॉल्व कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा आपको एक बोल देता हूँ कि देखिए सी के बाद एफ आता है, सी का कितने स्टेप के बाद एफ आ रहा है, तीन स्टेप के बाद आपका एफ आ रहा है। ओके, यहाँ पे तो कितना हुआ है, प्लस थ्री हुआ है। ओके, तो सी का तीन स्टेप आगे एफ आ रहा है। ओके, और एफ का कितना स्टेप पीछे बी आ रहा है, एफ का चार स्टेप मतलब माइनस फोर। ओके, एफ का चार स्टेप पीछे बी आ रहा है और बी का कितना स्टेप के बाद जी आ रहा है, बी का प्लस फाइव। ओके, तो यहाँ पे बी का पांच स्टेप के आगे जी आ रहा है। ओके, तो इनके बीच ऐसा कुछ रिलेशनशिप है। ओके, तो यहाँ पे देखिए दूसरा ऑप्शन में क्या रिलेशनशिप है, E H D I. Okay, तो यहाँ पे ई मैं लिख देता हूँ, ई एच डी और आई। ओके, तो E H D I, okay, इनके बीच में क्या रिलेशनशिप है, ई का कितना स्टेप के बाद एच आ रहा है, ई का तीन स्टेप के बाद आपका यहाँ पे एच आ रहा है। ओके, तो प्लस थ्री। ओके, ई का तीन स्टेप के बाद एच आ रहा है और एच का चार स्टेप पीछे क्या आ रहा है, डी आ रहा है। ओके, और यहाँ पे डी का पाँच स्टेप आगे आपका आई आ रहा है। ओके, तो यहाँ पे डी से अगर हम पाँच स्टेप आगे जाएँगे तो क्या आता है, आई आता है। तो देखिए यहाँ पे ये जो दो ऑप्शन को मैं सॉल्व किया, ओके, इनके बीच में जो रिलेशनशिप है ये एकदम सही है, ओके, मतलब इक्वल है, ओके। लेकिन यहाँ पे देखिए ये जो चार ऑप्शन पर जो हमें दिया गया S W T X, okay, इसके बीच में जो रिलेशनशिप होगा वो एकदम से अलग ही होगा, ओके। आपको यहाँ पे मैं होमवर्क दे रहा हूँ कि आपको इसका जो रिलेशनशिप है इसको आपको घर में प्रैक्टिस करना है और क्या यहाँ पे रिलेशनशिप में क्या चेंज है वो खुद से ही आपको पता करना है, ओके। लेकिन यहाँ पे हमारा आंसर क्या है, option number four S W T X, okay. इसका जो रिलेशनशिप होगा इसके जो अल्फाबेट में, ओके, ये डिफरेंट होगा, इससे डिफरेंट होगा, ओके, ये आपको पता करना है, ओके। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, question number four, which of the options depicts the correct mirror image of the following figure, okay. तो यहाँ पे हमें स्क्वायर का मिरर इमेज कैसा बनेगा वो हमें फाइंड करना है, ओके। तो कैसे करेंगे, देखिए फ्रेंड्स, जब मिरर इमेज हम बनाएँगे तो यहाँ पे अगर हमें ये बोला जाता है कि यहाँ पे मिरर प्लेस किया जा रहा है तो यहाँ पे क्या इमेज फॉर्म होगा, तो हम अभी फाइंड कर लेते हैं। या फिर यहाँ पे अगर मिरर इमेज प्लेस कर रहा है, मिरर पी प्लेस किया जा रहा है तो यहाँ पे क्या इमेज फॉर्म होगा वो हम फाइंड कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे हमें कुछ बोला ही नहीं गया है, बोला गया है कि इसका मिरर इमेज निकालिए, ओके। तो इसका मिरर इमेज कैसा होगा, ऐसे आ, मतलब इसका ऑपोजिशन में, मतलब ये अगर आ, हम है तो इसका मिरर इमेज यहाँ पे बनेगा, ओके। तो इससे बनेगा इसका मिरर इमेज, ओके। तो यहाँ पे एस्पायर, एस्पायर का मिरर इमेज कैसे बनेगा, यहाँ पे देखिए ये जो सबसे लास्ट डिजिट जो होगा, जो लास्ट अल्फाबेट से, वो हमारा फास्ट आ जाएगा, ओके, एकदम फास्ट आ गया। और उसके बाद ये जो इस तरफ ई का जो ऐसे ऐसे ई का ऐसे बना है ना, वो उल्टा बन जाएगा, मतलब इस तरफ बन जाएगा, ऐसे बन जाएगा, ओके। तो यहाँ पे देखिए ई हमारा ऐसे बन गया, उसके बाद आर हमारा ऐसे है तो यहाँ पे उसका उल्टा बन गया, ओके। तो ऐसे हमारा ये जो मिरर इमेज ऐसा ही कुछ आएगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक आइडिया देता हूँ कि आपको अगर चेक करना है कि ये जो एस्पायर है ये सटीक मैं आपको बोल रहा हूँ या नहीं, आपको क्या करना है, इसके सामने एक मिरर रख देना है, ओके, और देख लेना है कि इसका जो मिरर इमेज कैसा फॉर्म हो रहा है आपका मिरर में, ओके। तो वो आप देख सकते हो। या फिर और एक काम कर सकते हो कि आपका जो मोबाइल फोन है उसका फ्रंट कैमरा आपको ऑन करना है और फ्रंट कैमरा में हमेशा मिरर इमेज ही प्लेस होता है, फॉर्म होता है, ओके। तो जरूर एक बार देखना है, ओके। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव पर हमें क्या दिया गया है, U V W X and Y are five cousins, X is half the age of V, V is half the age of U, Y is the half the age of X, if Y is four years old what is the age of V, okay. तो यहाँ पे हमें V का एज निकालना है, ओके। तो हमें यहाँ पे क्या स्टेटमेंट दिया गया है, देखिए friends, U V W X Y, तो यहाँ पे फाइव कजन्स है, okay. X is half the age of V, okay, ये जो एक्स है उसका एज V का आधा है, मतलब V का एज कितना है, सपोज V का एज हमारा एक्स एज है, तो यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे मैं एक्स एज नहीं ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं सपोज V का एज पी ईयर्स है, ओके। तो V का एज अगर पी ईयर्स हुआ तो एक्स का एज कितना होगा, एक्स का एज होगा हमारा कितना, पी बाई टू, ओके, क्योंकि उसका हाफ है, ओके।
तो यहाँ पे देखिए x is half the age of V, then क्या दिया गया, v is half the age of u। ये जो v का एज है p, ओके, उसका एज u का आ, आधा है। ओके, तो यहाँ पे u का एज का आधा हमारा क्या है, p है, जो v है। ओके, तो यहाँ पे इसे u का एज कितना होगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ u is equal to p multiply by two. Okay, तो y is half the age of x। Okay, तो y का जो एज है वो हमारा x का हाफ है, मतलब आधा है। तो यहाँ पे x का एज कितना है, p बाई टू, तो y का एज कितना होगा, p by two divided by two, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे p बाई फोर हो जाएगा। ओके, जो कि हमारा क्या है, y का एज है। ओके, तो यहाँ पे हमें लास्ट में क्या बोला जा रहा है, फोर इयर्स ओल्ड, ये फिर y is four years old, what is the age of v। Okay, अभी y का एज हमें दे दिया गया है, y का एज कितना है, फोर इयर्स है। ओके, और यहाँ पे y is equal to p by four है, तो यहाँ पे हमें हमारा p मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए p इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, p is equal to sixteen हो जाएगा, जो कि यहाँ पे देखिए हमारा p हमें आ, किसके लिए हम p लिए थे, v is equal to p लिए थे, तो यहाँ पे v का एज कितना हो गया, सिक्सटीन ईयर्स, जो कि हमारा यहाँ पे आंसर है। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें क्या दिया गया है, some equations are solved on the basis of a certain system, find the correct answer for the unsolved equation on that basis. Okay, तो यहाँ पे कुछ यहाँ पे सर्टन सिस्टम लगाकर यहाँ पे uh, इस इक्वेशन को सॉल्व किया जा रहा है। ओके, तो चलिए हम इस इक्वेशन का uh, क्या यहाँ पे हमारा आंसर आएगा उसको हम फाइंड करते हैं। तो देखिए यहाँ पे four plus twenty five is equal to eighty one. Okay, nine plus forty nine is equal to two five six. Okay, then seven plus sixteen is equal to how much, ये हमें फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड करेंगे, देखिए फ्रेंड्स यहाँ four plus twenty five is equal to eighty one. Okay, तो मैं यहाँ पे आपको बोलना चाहूंगा फोर ऐसे रख देना। ओके, फोर प्लस ये जो ट्वेंटी फाइव है इसका अगर हम रूट ओवर लेंगे, स्क्वायर रूट लेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर प्लस फाइव आ जाएगा। ओके, और यहाँ पे एट्टी वन का अगर हम रूट ओवर लेंगे तो कितना आ जाएगा, एट्टी वन का स्क्वायर रूट कितना होता है, नौ होता है। ओके, तो यहाँ पे देखिए four plus five is equal to nine. उसी तरह नाइन प्लस फोर्टी नाइन, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नाइन प्लस फोर्टी नाइन का अगर हम स्क्वायर रूट लेंगे, मतलब सेकंड वाला का स्क्वायर रूट लेना है। ओके, तो फोर्टी नाइन का अगर हम स्क्वायर रूट लेंगे तो कितना होगा, सेवन होगा। और यहाँ पे is equal to two fifty six, two fifty six का अगर हम स्क्वायर रूट लेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्सटीन, जो कि यहाँ पे nine plus seven is equal to how much, sixteen. Okay, तो यहाँ पे ऐसे हमारा आंसर हो रहा है। तो उसी तरह सेवन प्लस सिक्सटीन, तो सेवन का यहाँ पे सेवन प्लस सिक्सटीन, तो सिक्सटीन का स्क्वायर कितना होगा, स्क्वायर रूट हमारा फोर हो जाएगा। Seven plus four is equal to eleven, तो इलेवन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी वन, जो कि यहाँ पे हमारा आंसर है। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन।
तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन पर हमें एक स्टेटमेंट और एक क्वेश्चन दिया गया है, ओके, और वो क्वेश्चन को लेकर बेस करके एक स्टेटमेंट दिया गया है, और ये जो स्टेटमेंट है एक और दो, दोनों दो स्टेटमेंट दिया गया है, तो ये इस क्वेश्चन के लिए सफिशिएंट है या फिर नहीं, ये दोनों स्टेटमेंट वो हमें निकालना है, ओके। तो कैसे निकालेंगे, देखिए friends, which year was Sudhanshu born in, okay, तो सुधांशु किस ईयर में पैदा हुआ है ये हमें क्वेश्चन पूछा गया है, ओके। तो वहां पे हमें यहाँ पे स्टेटमेंट क्या दिया गया है, Sudhanshu is six years younger than his brother as of today, okay. तो अगर हमें सुधांशु का जो यंगर ब्रदर है उसका एज पता चलेगा तो उससे छह साल छोटा कौन है, सुधांशु है, तो हम सुधांशु का एज निकाल देंगे, तो ये हमारा सफिशिएंट है, मतलब नंबर वन जो स्टेटमेंट है वो हमारा सफिशिएंट है, ओके। तो नेक्स्ट क्या है, Sudhanshu mother who was born in 1970 is 24 years older than Sudhanshu's brother, okay. Sudhanshu's mother यानी कि सुधांशु का जो माँ है वो 1970 में पैदा हुआ है, जिसका जिनका एज अभी सुधांशु का जो भाई है उससे वो 24 एज मतलब 24 इयर्स बड़े हैं, ओके। तो यहाँ पे अगर हमें सुधांशु का ब्रदर का एज पता चल जाएगा तो यहाँ पे हम सुधांशु का एज भी निकाल सकते हैं और उसका माँ का एज भी निकाल सकते हैं, ओके। तो यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है हमारा सेकंड वाला स्टेटमेंट ये भी हमारा सफिशिएंट है, ओके। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या होगा, यहाँ पे देखिए both statement one and two together are sufficient, okay. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर एट में हमें क्या बोला गया है, select the number pair which is different from the other three responses, okay. तो यहाँ पे हमें जो नंबर पेयर्स दिया गया है, जो चार ऑप्शन में जो नंबर दिया गया है, ओके, इनके बीच में जो रिलेशनशिप है वो तीन तीन ऑप्शन ऐसा मिलेगा जिसका रिलेशनशिप एक जैसा होगा, लेकिन एक ऑप्शन का ऐसा रिलेशनशिप होगा जो कि बाकियों से अलग होगा, ओके। तो यहाँ पे देखिए 92 उसके 23, ओके, 92 23, ओके, 92 और 23 के बीच में कुछ रिलेशनशिप है, ओके। तो आप देखिए 23 को अगर हम 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होता है, 92 होता है। 23 को अगर हम 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 92 होता है। उसी तरह 31 को अगर हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होता है, 31 को अगर हम 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे 124 होता है, 124 होता है, ओके। उसी तरह 39 को यहाँ पे अगर हम 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे 156 आ जाएगा, ओके। और यहाँ पे लास्ट में क्या है, 19 को अगर हम 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे 76 आएगा, ओके। लेकिन यहाँ पे कितना है, 77 है। इसका मतलब क्लियर ये है कि ये जो तीन ऑप्शन में मतलब 31 से अगर हम 4 मल्टीप्लाई करते हैं तो 124 होता है, उसके बाद प्लस वन ऐड किया गया है। और 39 को अगर हम 4 से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है, 156 होता है, और उसके बाद प्लस वन किया गया है। तो उसी तरह 19 को हम फिर से 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा 76, और उसके साथ फिर से हम 1 ऐड करते हैं तब जाके हमारा 77 होता है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, 23 को अगर हम 4 से मल्टीप्लाई करते हैं तो डायरेक्ट 92 आ जाता है, जो कि हमारा आंसर है। क्योंकि यहाँ पे अगर हम प्लस वन करेंगे तो यहाँ पे 93 होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कितना है 92 है। तो इसी वजह से ये हमारा दूसरों से यूनिक है, अलग है, ओके। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो गया। तो चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन पर क्या देगा, choose the alternative from the given option that will complete the given number series. Okay, तो यहाँ पे एक नंबर सीरीज वाला क्वेश्चन दिया गया है 72, उसके बाद हो गया 83, उसके बाद 104, उसके बाद 138, उसके बाद 182, नेक्स्ट कितना आएगा उसको हमें फाइंड करना है। ओके, तो कैसे करेंगे देखिए 72, 83 इनके बीच में क्या डिफरेंस है, कितना डिफरेंस है यहाँ पे, यहाँ पे 72 और 83 के बीच में कितना डिफरेंस है, यहाँ पे देखिए इलेवन डिफरेंस है। ओके, 72 से अगर हम 11 ऐड करेंगे तो 83 होता है। उसी तरह 83 और 105 इनके बीच में कितना डिफरेंस है, 22, मतलब 22 डिफरेंस है। ओके, 83 में अगर हम 22 ऐड करेंगे तो 105 होता है। ओके, तो उसी तरह 105 और 138 इनके बीच में कितना डिफरेंस है, 33 डिफरेंस है। ओके, और यहाँ पे 138 और 182 इनके बीच में डिफरेंस कितना है, 44 है। ओके, तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, यहाँ पे जो 11 का पहाड़ा है, मतलब 11 जो फास्ट 11 का यहाँ पे दो के साथ मल्टीप्लाई किया जा रहा है, उसका तीन के साथ, उसका चार के साथ। ओके, तो अभी क्या किया जाएगा, 11 को हम अभी फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा फिफ्टी फाइव, जो कि हमें 182 के साथ 55 को ऐड करना है, तब जाके हमारा आंसर निकल के आ जाएगा, जो कि कितना है 237। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 10। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 10 में हमें एक फिगर दिया गया है। ओके, और इस फिगर के हिसाब से हमें अभी इसको सॉल्व करना है। ओके, तो क्या दिया गया सेवन सिक्स फाइव और बीच में कितना है forty one, nine seven eight और बीच में कितना है वो हमें फाइंड करना है। और यहाँ पे क्या हुआ है इलेवन नाइन और टेन और बीच में वन जीरो नाइन, तो इनके बीच में जो रिलेशनशिप है उसके आधार में हमें इसका आंसर फाइंड करना है। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे देखिए सात को अगर हम पांच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होता है थर्टी फाइव, और थर्टी फाइव को अगर हम सिक्स से ऐड करेंगे तो कितना आता है फोर्टी वन। उसी तरह यहाँ पे देखिए ग्यारह को अगर हम नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आता है नाइनटी नाइन, और नाइनटी नाइन को अगर हम टेन से ऐड करेंगे तो कितना आता है वन जीरो नाइन। ओके, तो इस तरह इसको भी हम सॉल्व कर लेंगे। नाइन को अगर हम सात से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है सिक्सटी थ्री, और सिक्सटी थ्री को अगर हम एट से ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा सेवेंटी वन। ओके, जो कि हमारा आंसर है। ओके, तो यहाँ पे आप देखिए ऑप्शन नंबर वन पर जो है सेवेंटी वन, ये हमारा आंसर हो गया। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवन पर हमें एक अल्फाबेटिकल सीरीज वाला एक क्वेश्चन दिया गया है। देखिए यहाँ पे H S J Q L O N M, उसके बाद क्या आएगा उसको हमें फाइंड करना है। देखिए एच के बाद जे कितना स्टेप के बाद आ रहा है, दो स्टेप के बाद, उसके बाद जे के बाद एल कितना स्टेप के बाद आ रहा है, आ, दो स्टेप के बाद, और उसके बाद एल के बाद एन कितना स्टेप के बाद आ रहा है, दो स्टेप के बाद। उसी तरह एन के दो स्टेप के बाद क्या आएगा, एन के बाद ओ पी। तो यहाँ पे हमारा पी जो है वो हमारा आंसर है, क्योंकि आप देखिए यहाँ पे आपको ज्यादा टाइम बर्बाद नहीं करना है, क्योंकि एन का दो स्टेप के बाद क्या आता है पी आता है, तो और दूसरे कोई ऑप्शन पर हमारा पी भी पी तो नहीं है, तो इस वजह से ये हमारा डायरेक्ट आंसर हो गया। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है।
यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर हमें क्या दिया गया है, sitting in a row six Indian cricket fans K L M N O and P are watching an India versus Australia match. Of these L M O and P are girls and the rest are boys. K N and L have painted their faces while the rest are holding India flags. N, O and P are wearing the Indian team jersey, uh, and the rest were wearing normal t-shirt. Which two people are girls holding Indian flag and wearing Indian team jersey? Okay, तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमें फर्स्ट क्या बोला गया है, छह फैंस है, छह इंडियन क्रिकेट टीम का फैंस है जो कि इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया मैच देख रहे हैं। ओके, तो उनका नाम क्या है, K L M N O P. Okay, तो यहाँ पे क्या फर्स्ट बोला गया है हमें, यहाँ पे L M O and P are girls. Okay, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ L M O and P. Okay, L M O P यानी कि चार यहाँ पे गर्ल्स है और जो बाकी है वो हमारा बॉयज है। ओके, तो बाकी कौन कौन है यहाँ पे, के जो के है ओके वो हमारा बॉय है, एन जो है वो हमारा बॉय है, तो यहाँ पे ये दो हमारा बॉय है और ये चार हमारा गर्ल्स है। ओके, तो यहाँ पे फिर से हमें क्या बोला गया है, K N and L have painted their faces while the rest are holding India flags. Okay, तो के एन एल, तो यहाँ पे के एन और एल फेसेस मतलब जो फेस है उसको पेंट किया है। ओके, तो यहाँ पे के पेंट किया हुआ है, एन फेस को पेंट किया हुआ है और एल एल फेस को पेंट किया हुआ है। ओके, तो यहाँ पे मैं ऐसे थोड़ा सा ऐसे आरो मार्क दे रहा हूँ जो कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फेस एफ लिख देता हूँ। ओके, तो ये एफ डिनोट कर देता हूँ ताकि आपको पता चले कि इन ये जो तीन लोग हैं ये हमारा फेस को पेंट किए हुए हैं, जबकि rest are holding India flags. Okay, और जो बाकी बचे ये हमारा इंडियन फ्लैग्स को पकड़े हुए हैं, मतलब एम ओ पी इंडिया का जो फ्लैग्स है उसको पकड़े हुए हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एफ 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 एल लिख देता हूँ। ओके, एफ एल। ओके, तो यहाँ पे ये तीन इंडियन फ्लैग्स को पकड़े हुए हैं। ओके, तो ऐसे आपको डायरेक्ट मतलब ऐसे सिम, मतलब सिंबल दे देना है ताकि आपको पता चले। ओके, तो उसका क्या है, O and P are wearing the Indian team jersey. Okay, तो यहाँ पे ओ और पी इंडियन जर्सी को पहने हुए हैं, तो यहाँ पे मैं जे लिख देता हूँ। Okay, jersey. Okay, Indian team jersey and the rest were wearing normal T shirt. Okay, तो और जो बाकी बचे वो हमारा नॉर्मल टी शर्ट पहने हुए हैं। ओके, मतलब यहाँ पे मैं टी लिख देता हूँ। ओके, यहाँ पे मैं टी लिख दिया। ओके, और ये जो दो है और ये जो दो है ये हमारा जर्सी पहने और ये हमारा टी मतलब जो टी शर्ट पहना हुआ है, नॉर्मल टी शर्ट पहने हुए हैं। ओके, तो यहाँ पे लास्ट हमें क्या बोला गया है, which two people are girls holding Indian flag and wearing team Indian team jersey. Okay, तो यहाँ पे हमें ये पूछा गया है कि कौन सा ऐसा दो गर्ल्स है जो कि इंडियन टीम का जर्सी पहने हुए और फ्लैग पकड़े हुए हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए जो गर्ल्स कौन है, ये ये हमारा गर्ल्स है, मतलब वो और पी, ये दोनों गर्ल्स हमारा फ्लैग पकड़े हुए हैं और यहाँ पे इंडियन टीम का जर्सी पहने हुए हैं। ओके, तो यहाँ पे वो और पी हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए ओ एंड पी ये दोनों हमारा आंसर है। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा टोटल क्वेश्चन सब सॉल्व हो गया, जो कि रीजनिंग मतलब एंड क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में जो कुछ क्वेश्चन पूछा गया है हमारा DFCCIL में, वो क्वेश्चन में सॉल्व कर दिया। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।